हेलो फ्रेंड्स, सबका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल पर। दोस्तों, चैनल पर नए हैं तो मेक श्योर उसे सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि हम लेकर आते हैं सपना और अंशु की लेटेस्ट अपडेट। और अगर आपने ऑलरेडी हमारा चैनल सब्सक्राइब किए तो मैं आपका दिल से धन्यवाद करता हूं। साथ ही बेल नोटिफिकेशन को हिट करना ना भूलें, ताकि जब भी हम नया वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिए और कमेंट सेक्शन में अपना ओपिनियन रखना ना भूलें इस वीडियो के बारे में। दोस्तों, आपको बता दें कि जिस जिस चीज़ का बेसब्री से इंतज़ार था वो आखिर आ ही गई। अब आई ऐसे कि ऐसा लगता है आई और गई। दरअसल आपको बता दें कि मोस्ट अवेटेड यहाँ पे जिस चीज़ का यहाँ पे एक्सपेक्टेशन भी था और ऐसा लग भी रहा था यार आएगी आएगी, और वो आई भी। अब यहाँ पे अगर हम लोग बात करें ना, हंड्रेड परसेंट ऑडियंस में से सिर्फ दो परसेंट ऑडियंस ने यहाँ पे शिवि का जो कल लाइव वीडियो आया था वो देखा होगा। क्योंकि जैसे ही मैं आपको बता दूं कि मैंने पूरा वीडियो देखा और मैं उसे जब डाउनलोड करने गया तो वैसे ही वो वीडियो डिलीट हो गया। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे जो चीज़ें, जो सवाल लोगों ने यहाँ पर पूछे वो कहीं ना कहीं फिर से कंट्रोवर्सी क्रिएट कर सकते थे और शिवि पर बहुत सारे सवाल उठ सकते थे। अदरवाइज आप सोचिए कि भाई शिवि अपना लाइव वीडियो जिसमें अच्छे खासे व्यूज़ उसको आए थे वो क्यों डिलीट कर दी। जरा सोचने वाली बात है, अपने दिमाग पर जोर डालिए कि भाई आखिर किसके काउंटर में आई थी शिवि, सपना के। क्योंकि आपको याद होगा भाई लाइव वीडियो में कुछ सवाल यहाँ पर शिवि के रिलेटेड भी पूछे गए थे सपना से, जिसे सपना ने जवाब देते हुए कहा कि भाई वो आपको शिवि दीदी बताएंगी, वो मैं नहीं बता सकती। ये सारे सवाल आपने सुने भी होंगे। तो कहीं ना कहीं शिवि को अपने आप को डिफेंड करने तो यहाँ पर आना ही था और वो आई भी। तो दोस्तों आज के वीडियो में मैं आपको सारे चीज़ें बताऊंगा कि भाई शिवि के ऊपर क्या सवाल पूछे गए, सपना के ऊपर उसने क्या जवाब दिया, अपने आप को कैसे डिफेंड किया, कैसे काउंटर किया, वो सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा। लेकिन वीडियो को पूरा देखें ताकि आपको पूरी इंफॉर्मेशन मिले। सबसे पहले तो बात करते हैं भाई लाइव के टाइटल के बारे में। सच्चाई ज़रूर सामने आएगी, वही घिसा पिटा डायलॉग, वही घिसा पिटा टाइटल। मुझे लगता है कि यहाँ पे टाइटल की कमी हो चुकी है शिवि के पास। अब सच्चाई सच्चाई कहकर इतना हमारे कान पक चुके हैं कि भाई सच्चाई तो नहीं आई, लेकिन यहाँ पे ये टाइटल से नफरत हो चुकी है अब।
क्योंकि अब यहाँ पे लाना था शिवी मैडम को यहाँ पे लाइव, तो यहाँ पे कुछ तो कंट्रोवर्सी करती तभी तो लोग देखेंगे ना। सब्सक्राइबर बढ़ाने हैं, ऑडियंस बढ़ानी है, व्यूज़ बढ़ाने हैं, तो कुछ तो करना पड़ेगा, और तो कोई यहाँ पे ऑप्शन नहीं है। तो इस वजह से ये टाइटल लिख डाला। चलो ठीक है, मैडम ने एक घंटे का यहाँ पे लाइव वीडियो बना डाला और लाइव में काफ़ी अच्छे खासे ज़्यादा करके अपने घरेलू सवाल और जवाब थे, लेकिन कुछ सवाल फिर ऐसे भी थे जो काफ़ी तीखे थे। बहुत देर तक तो यहाँ पे शिवी मैडम यहाँ पे इन सवालों के जवाब से बचती रही, लेकिन वो कहते हैं ना कि जब लोग लोग तीर फेंकते हैं तो भाई वो निशाने पर जाकर लगता है, कब तक बचती। कुछ ऐसे सवाल थे जिनके जवाब उनको आखिर देने ही पड़े, कितना भी रिफ्यूज़ करने के बाद भी। चलिए आपको बताते हैं कि वही आखिर कौन से सवाल सबसे पहले शिवी से पूछे गए और उन पर क्या जवाब दिया यहाँ पर शिवी ने। अब दोस्तों ज़्यादा करके मैं आपको बता दूं, मैंने जिन जिन लोगों से कम्युनिकेट किए हैं, सिर्फ सौ में से एक परसेंट लोगों ने बोला है कि भाई हमने देखा है, वो भी कुछ मिनटों का ही देखा है, उसके बाद वो वहाँ से हट गए और बाद में जब उन्होंने देखा तो उनके हाथ में टाइटाई फिश ठुल्लू, क्योंकि वो यहाँ पे लाइव डिलीट हो चुका था। चलिए बात करते हैं कि भाई आखिर क्या सवाल पूछे। सबसे पहले वो कहते हैं ना कि जो सवाल रह गए थे उन्हें यहाँ पर फिर से पूछना बहुत ज़रूरी था, क्योंकि लोग भी अपना होमवर्क पूरा करके आ रहे थे। सबसे पहले तो लोगों ने पूछ लिया, शिवी मैडम बताइए कि भाई ग्वालियर के फ्लैट में क्या कांड हुआ करते थे, क्योंकि आधी अधूरी बात आपने बोलकर छोड़ दी, इस पर तो आपने जवाब दिया ही नहीं। तो लोगों के दिल में जो उत्तेजना है इस सवाल का जवाब जानने के लिए, वो तो आप बता दीजिए। आज आप लाइव आए हो, दो दिन के बाद तो आपका वीडियो आया है, तो ये तो आप बताइए। तो ये पहला सवाल यहाँ पर लोगों ने पूछा कि भाई ग्वालियर वाले फ्लैट में क्या कांड हुआ करते थे। दूसरी चीज़, आपका जो हॉस्पिटल था, भारत हॉस्पिटल, उसमें क्या कर्म कांड हुए कि भाई वो आपका हॉस्पिटल बंद हो गया। ये सवाल कहीं ना कहीं जाके शिवी को बहुत ही ज़्यादा चुभ गया। क्या जवाब दिया वो भी मैं आपको बताऊंगा। साथ ही अगला सवाल यहाँ पर लोगों ने किया कि शिवी जी आप बताइए कि आप कह रही थी कि मैं सारे सबूत आपके सामने रखूंगी, सारी चीज़ें मैं आपके सामने लेकर आऊंगी, कहाँ हैं आपके सबूत? ये तीसरा सवाल। अब चौथी चीज़ यहाँ पर लोगों ने पूछ ली, जहाँ पर शिवी हैरान रह गई कि उसका जवाब क्या दूं, कि आपने बताया था कि भाई रॉकी जो सपना का भाई है वो आपसे पैसे मांगता था, वो आपसे पैसे मांगता था तो भाई उसका कुछ प्रूफ तो दे दो कि भाई कितने पैसे मांगे थे उसने, क्यों आपको हैरेस किया करता था पैसों के लिए, उसका बारकोड या जो भी स्क्रीनशॉट है वो तो हमारे सामने शेयर करो। क्योंकि यहाँ पे सपना और सपना का भाई का तो ये कहना है कि भाई वो क्यों मांगेगा आपसे पैसे, और सपना ने तो साफ तौर पर कह दिया है कि अगर यहाँ पे उसने मांगे पैसे तो भाई सबूत दिखा दो, कोई स्क्रीनशॉट दिखा दो तो हम मान जाएंगे। और रॉकी ने भी इस पर बयान दिया है अपने व्लॉग में, उसने कहा कि भाई मेरे इतने बुरे दिन नहीं आए कि मैं इससे यहाँ पे पैसे मांगूं, अगर मुझे पैसे चाहिए होंगे तो मैं अपनी बहन से, लखन से मांग सकता हूँ, इससे मांगने की क्या ज़रूरत है। अगर फिर भी इसे इसका ये कहना है कि मैंने मैंने मांगे तो भाई यहाँ पे प्रूफ दिखा दे। अब ये भी सवाल यहाँ पर पूछा गया। साथ ही यहाँ पर शिवि से पूछा गया कि भाई आखिर उस दिन हुआ क्या था, आपने फांसी क्यों लगाने की बात की। दोस्तों कहीं ना कहीं ये सवाल बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड और यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा पर्सनल है, लेकिन जब लोग यहाँ पे तीर छोड़ने पर आते हैं तो फिर सामने वाले को बचना मुश्किल हो जाता है, क्योंकि ये चीज़ कहीं ना कहीं रिकॉर्डिंग में सामने आई थी, अदरवाइज़ हमने ये चीज़ तो जान ही नहीं पाते कि भाई आखिर ये क्यों हुआ। साथ ही आपको बता दें कि भाई इस सवाल के बाद और भी दो सवाल ऐसे पूछे गए जो वाकई हैरान कर देने वाले थे। इसके बाद जो सवाल पूछा गया वो इतना ज़्यादा पर्सनल था कि मैं आपको बता नहीं सकता। दरअसल वो सवाल था कि क्या अंशु आपकी फ्रेंड है, क्या अंशु के साथ आपकी फ्रेंडशिप अब भी है, क्या अंशु ने आपको अनफॉलो कर दिया है, लेकिन क्यों, और आपने क्या अब तक अंशु को अनफॉलो किया है या नहीं किया है। दोस्तों ये सारे सवाल पूछे गए जिसके जवाब मैं आपको अगले वीडियो में ज़रूर दूंगा, क्योंकि अब यहाँ पे कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट काम आ गया है, इस वजह से ये सारे सवालों के जवाब मैं आपको अगले वीडियो में हंड्रेड परसेंट दूंगा। तो आज के लिए बस इतना ही। आपको ये वीडियो कैसे लगा हमें comment बॉक्स में ज़रूर बताएं। Thank you.